सुप्रीम कोर्ट ने डांटा तो एसबीआई बैंक ने एक दिन के अंदर इलेक्टोरल बॉन्ड से जुड़ा पूरा डेटा सौंप दिया है, जिसके लिए वो चार महीने का वक्त मांग रहा था। तो क्या डेटा सौंपा गया है? कहा जा रहा है कि दो फाइलों में ये डेटा सौंपा गया है इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया को। तो इस डेटा में क्या कुछ है, इसके अलावा इलेक्शन कमीशन अब क्या करने वाला है, कब तक ये डेटा सार्वजनिक हो जाएगा, इन सभी विषयों पर आज विस्तार से बात करेंगे। और बात करने के लिए सुप्रीम कोर्ट से डायरेक्ट जुड़ेंगे हमारे वरिष्ठ साथी पीयूष पांडे जी। सबसे बड़ी जिज्ञासा जो फिलहाल आप हो रही है वो ये कि सुप्रीम कोर्ट में हलफनामा भी सौंप दिया है, डेटा भी सौंप दिया है एसबीआई ने। और हलफनामा को से जुड़ी जानकारी दिनेश कुमार खारा जो एसबीआई के चेयरमैन हैं, उन्होंने कहा कि हमने जो भी डेटा आपने मांगा था सुप्रीम कोर्ट ने वो सब सौंप दिया है। तो पहली जो मेरी जानकारी आपसे चाहता हूं यही है कि हलफनामे में क्या था, सुप्रीम कोर्ट के अंदर आज क्या कुछ सुनवाई हुई, क्या बात हुई इस विषय पर?
देखिए, सुप्रीम कोर्ट ने 11 मार्च को इस मामले में एसबीआई को आदेश दिया था कि 12 मार्च को शाम तक वो ईसीआई को सारा डेटा जो इलेक्टोरल बॉन्ड से संबंधित है वो सौंप दे। इसके दो पहलू थे कि इलेक्टोरल बॉन्ड खरीदा किसने, बॉन्ड का नंबर क्या है, पहली जानकारी ये देनी थी। दूसरी जानकारी ये देनी थी कि किस राजनीतिक दल ने कितने बॉन्ड इनकैश कराए, उसकी राशि क्या है। ये सारा डेटा दो भागों में ईसीआई को एसबीआई द्वारा सौंप दिया गया 12 मार्च को शाम को पाँच बजे के पहले, यानी कि सवा चार बजे उन्होंने अपने एफिडेविट में साफ किया है कि सवा चार बजे के करीब ये डेटा सौंपा गया ईसीआई को। मसला ये है कि सुप्रीम कोर्ट से इस मामले पर एसबीआई ने 30 जून तक का समय मांगा था। उसका ये कहना था कि मिलान करने के लिए, यानी कि इलेक्टोरल बॉन्ड खरीदा किसने और इलेक्टोरल बॉन्ड को इनकैश किस राजनीतिक दल ने कराया, ये मिलान करने के लिए उसे चार महीने का वक्त चाहिए।
जी
लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने कड़ी नाराजगी जताते हुए ये साफ कर दिया था कि 15 फरवरी को जो फैसला सुप्रीम कोर्ट ने दिया था उसमें एसबीआई को मिलान करने का आदेश नहीं दिया गया था और 11 मार्च को सुप्रीम कोर्ट ने अपने आदेश में एसबीआई को 12 मार्च तक ये डेटा ईसीआई को सौंपने का आदेश दिया। साथ ही ईसीआई को ये निर्देश दिया कि 15 मार्च को शाम 5 बजे तक सारा डेटा अपने पोर्टल पर वो सार्वजनिक करे। इस डेटा में जो खरीदार हैं, यानी कि दानदाता जिन्होंने इलेक्टोरल बॉन्ड के जरिए राजनीतिक दल को पैसा दिया, उनका डिटेल होगा, साथ ही इलेक्टोरल बॉन्ड का नंबर होगा, उसका मूल्य होगा और इसके अलावा जो राजनीतिक दल ने इनकैश कराया वो भी ब्यौरा ईसीआई की ओर से पोर्टल पर डाला जाएगा। हलफनामे में एसबीआई ने साफ किया है कि 22,217 कुल इलेक्टोरल बॉन्ड थे जो 1 अप्रैल 2019 से लेकर के 15 फरवरी 2024 तक के हैं और इनमें से 22,030 का जो इनकैशमेंट है वो कराया गया राजनीतिक दलों की ओर से इसी अवधि के दौरान।
जी।
तो कुल मिलाकर के एसबीआई ने अपना काम अब पूरा कर दिया है। देखना ये होगा कि ईसीआई अगले दो दिनों में मिलान करके ये डेटा पोर्टल पर सार्वजनिक करता है या फिर रॉ फॉर्मेट में ही जैसा कि एसबीआई की ओर से दिया गया है वैसा ही डेटा ईसीआई अपने पोर्टल पर डालता है। क्योंकि अगर मिलान नहीं किया जाएगा तो आम जन को ये नहीं पता लग पाएगा कि किस अमुक व्यक्ति ने कितना दान या फिर कितना चंदा किस राजनीतिक दल को दिया। ये मिलान फिर सामान्य लोगों को खुद ही करना पड़ेगा और अभी तक ये मिलान नहीं किया गया है। एसबीआई ने ये सुप्रीम कोर्ट को सूचित किया था, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने अपने 11 मार्च के आदेश में ईसीआई को कहा है कि वो इस मामले में जो मिलान है वो काम भी पूरा करे। अब देखना ये है कि दो दिनों के भीतर यानी कि 13 मार्च और 14 मार्च और 15 मार्च को उन्हें शाम को 5 बजे तक ये डेटा अपने पोर्टल पर डालना है। तो ऐसी स्थिति में ये काम अगले दो दिनों में ये कर पाता है ईसीआई या फिर नहीं, ये देखने वाली बात होगी। जी सौरभ।
बिल्कुल कहा जा रहा है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के जो चेयरपर्सन हैं, चीफ इलेक्शन कमिश्नर हैं राजीव कुमार, वो जम्मू कश्मीर में हैं और आज रात तक माना जा रहा है कि वो लौट आएंगे। उसके बाद ही ये जो मिलान का कार्यक्रम है वो आगे बढ़ेगा और कहा उम्मीद की जा सकती है कि सुप्रीम कोर्ट का आदेश है तो 15 मार्च की शाम तक ये पूरा डेटा अपलोड भी हो जाएगा उनकी वेबसाइट पर और हर आदमी इसको देख पाएगा। मैं जानना चाहता हूं कि 22,217 बॉन्ड्स का डेटा सौंपा एसबीआई ने एक दिन के अंदर, जिसके लिए वो चार महीने का वक्त मांग रहे थे, तो कोर्ट में क्या इसको लेकर कोई चर्चा हुई कि भाई जो आप चार महीने का समय मांग रहे थे वो एक दिन में हो गया, ये कैसे हो गया?
देखिए, आज सुप्रीम कोर्ट में इस मामले पर सुनवाई नहीं थी, सिर्फ कंप्लायंस एफिडेविट फाइल करना था, यानी कि अनुपालन का हलफनामा एसबीआई को सुप्रीम कोर्ट में दाखिल करना था, जो उसकी ओर से दाखिल कर दिया गया। चूंकि एसबीआई की ओर से कल शाम सवा चार बजे यानी कि 12 मार्च को शाम सवा चार बजे ये सारा डिटेल ईसीआई को मुहैया करा दिया गया था बाकायदे पेन ड्राइव के जरिए, और दो तरह के डेटा थे जिसके बारे में अभी कुछ देर पहले मैंने जिक्र किया था, तो वो दो तरह के डेटा ईसीआई को मुहैया करा दिए गए थे। और इसके पहले जो 11 मार्च को सुनवाई हुई थी उसमें एसबीआई ने यही कहते हुए समय मांगा था कि उसे मिलान करने के लिए चार महीने का वक्त चाहिए, और तब सुप्रीम कोर्ट ने यह कहा था कि ये काम तो हमने आपसे कहा ही नहीं है। तो ऐसी स्थिति में एसबीआई ने जो रॉ फॉर्मेट में डेटा है, यानी कि परचेजर का डेटा उसने अलग दिया है और राजनीतिक दलों ने जो इनकैशमेंट कराया है उसका डेटा अलग दिया है, और इन दोनों का मिलान अभी नहीं किया गया है। ये काम ईसीआई को करना है, चुनाव आयोग को करना है। रहा सवाल, राजीव कुमार अभी जम्मू एंड कश्मीर में है, लेकिन उनको इस बात की पूरी जानकारी है और इस मामले में जो प्रशासनिक अधिकारी हैं यहाँ पर चुनाव आयोग को, उनको निर्देश भी दिए जा चुके हैं। लेकिन चूंकि आंकड़ा बड़ा है, बाईस हजार दो सौ सत्रह खरीदार थे और उसके अलावा बाईस हजार तीस इनकैशमेंट कराए गए, तो ऐसे में बाईस हजार तीस का जो मिलान है वो करना है। और साथ ही एक सौ सत्तासी जो बॉन्ड थे वो प्रधानमंत्री राहत कोष में दिए गए, क्योंकि उनका इनकैशमेंट समय अवधि तक, निर्धारित समय जो अवधि होती है वो नहीं कराया गया राजनीतिक दलों की ओर से, इसकी वजह से। तो अब देखना ये होगा कि चुनाव आयोग की ओर से मिलान करके डेटा डाला जाता है पोर्टल पर, या फिर बिना मिलान किए रॉ फॉर्मेट में जैसा कि एसबीआई की ओर से दिया गया है वैसा ही डेटा आंकड़े जो है वो प्रस्तुत कर दिए जाएंगे सार्वजनिक रूप से, और जनता रॉ फॉर्मेट पे ही वो डेटा देख पाएगी। और ये भी संभावना बनती है कि मिलान का जो आदेश है उसके लिए ईसीआई की ओर से सुप्रीम कोर्ट में समय देने की मांग की जाए, क्योंकि जो आंकड़ा है वो बाईस हजार तीस का है और बाईस हजार तीस आंकड़ों का मिलान करना अगर वो डिजिटल फॉर्मेट में होते हैं तो आसानी से मिलान होता है।
जी
अब देखना ये होगा कि इस प्रक्रिया को किस तरह से चुनाव आयोग की ओर से अंजाम दिया जाता है। जी सौरभ।
बिल्कुल बिल्कुल। आपने बताया था साफ तौर पर कि दो फाइलों में पूरा डेटा सौंपा गया है, वो तो डिजिटल में ही है। तो पहले तो मैं ये जानना चाहता हूँ कि उन दो अलग अलग फाइलों में क्या डेटा है, और जब वो डेटा डिजिटल में ही है तो इलेक्शन कमीशन को किस तरह की दिक्कतें आने वाली है, और क्या इसको लेकर भी चर्चा जो आपने बताया है क्या कि इलेक्शन कमीशन सुप्रीम कोर्ट मोहलत मांगने के लिए आ सकता है?
जी बिल्कुल सौरभ, देखिए अहम बात यह है कि जो डेटा है वो पेन ड्राइव में सौंपा गया है और ये संभावना बनती है कि जो तकनीकी तौर पर उसके मिलान के लिए जो नंबरिंग होती है वो नंबरिंग आ, मतलब नंबर्स नहीं हो बल्कि पेजेस हो, यानी कि स्कैन पेजेस हो, तो स्कैन पेजेस से वो नंबर उठाया जाना, फिर उनको उसका डेटा फीड किया जाना और फिर उसके बाद उसका मिलान किया जाना, इसमें थोड़ा वक्त लग सकता है।
जी जी।
ऐसी स्थिति में ईसीआई की ओर से सुप्रीम कोर्ट से समय मांगा जाता है, मांगा जा सकता है। हालांकि ये भी संभावना बनती है कि ईसीआई इस मामले में पूरी अपनी ताकत झोंक दे और फिर इसके बाद जो डेटा है वो मिलान करके पोर्टल पर सार्वजनिक करे और लोगों को सहूलियत मिलेगी इससे। और अगर अलग-अलग डेटा दिया गया तो जाहिर सी बात है कि आम जनता को ये पता लगाना मुश्किल हो जाएगा और या फिर उसके लिए बड़ी मशक्कत करनी पड़ेगी कि किस अमुक व्यक्ति ने कितना पैसा या किस अमुक कंपनी या फर्म ने कितना पैसा किस राजनीतिक दल को दिया।
जी।
अब मामला ये है कि 11 मार्च को सुप्रीम कोर्ट जब SBI पहुंचा था तब 26 दिन बीत चुके थे आदेश को, और ऐसी स्थिति में सिर्फ कुछ ही वक्त बचता था जिसको लेकर के सुप्रीम कोर्ट ने एसबीआई को आदेश दिया कि आप 12 मार्च को शाम तक ईसीआई को डेटा मुहैया करा दें, और ईसीआई को जो तिथि दी थी वो 13 मार्च तक पोर्टल पर डालने की दी थी, जिसको बढ़ा करके 15 मार्च शाम 5 बजे तक कर दिया गया। तो स्थितियां जैसी थी उसके आधार पर सुप्रीम कोर्ट ने आदेश दिया और उस आदेश का अनुपालन एसबीआई की ओर से कर दिया गया है। और बारह मार्च की शाम सवा चार बजे सारा डेटा ईसीआई को मुहैया करा दिया गया एसबीआई की ओर से और अब ईसीआई का जो काम है वो मिलान करने का और फिर उसके साथ ही जो डेटा पोर्टल पर डालना है, सार्वजनिक करना है, वो काम है। तो कुल मिलाकर के अब ईसीआई को देखना होगा कि किस तरह से वो इस काम को अंजाम देता है या फिर सुप्रीम कोर्ट आकर सुप्रीम कोर्ट से मोहलत मांगता है।
जी
जी सौरभ।
बिल्कुल, बहुत बहुत धन्यवाद पीयूष जी, आप हमारे साथ जुड़े और आपने पूरा जो हलफनामा सौंपा गया आज एसबीआई की तरफ सुप्रीम कोर्ट में, उसके बारे में विस्तार से जानकारी दी। और साफ तौर पर यह बताया पीयूष जी ने कि अब गेंद पूरी तरीके से इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के पाले में जा चुकी है, उसको पूरे डेटा का मिलान करना है। जो 22,217 बॉन्ड्स खरीदे गए हैं पिछले छह सालों के दरमियान, उनको उसको मिलाना है। उसके बाद ये पूरा डेटा सार्वजनिक करने के लिए उसको अपनी वेबसाइट पर चढ़ाना है। आप सभी को पता है कि 2018 जनवरी 2018 में इलेक्टोरल बॉन्ड की स्कीम आई थी। इससे पहले 2017 में उसको पूर्व वित्त मंत्री अरुण जेटली ने इसको सदन के पटल में रखा था। 2018 के बाद करीब 22,217 बॉन्ड अब तक जारी हो गए हैं और इनमें से 22,030 बॉन्ड करीब इनकैश किए जा चुके हैं। तो सभी का डेटा एसबीआई ने सुप्रीम कोर्ट की सख्ती के बाद सौंप दिया एक दिन के अंदर, जिसके लिए उसने करीब चार महीने का समय मांगा था। सबसे पहला आदेश सुप्रीम कोर्ट की तरफ से 15 फरवरी को आया था, जिसमें उसने साफ तौर पर कहा था कि इलेक्टोरल बॉन्ड्स का पूरा डेटा सार्वजनिक होना चाहिए। राइट टू इंफॉर्मेशन एक्ट के तहत जनता को अधिकार है जानने का कि कौन सा व्यक्ति, कौन सा कंपनी किसी पॉलिटिकल पार्टी को कितना पैसा दे रहा है। तो इसके बारे में डेटा सार्वजनिक करने के आदेश दिए गए थे। 6 मार्च तक की मोहलत दी गई थी एसबीआई को, पर एसबीआई ने हलफनामा दायर किया कि भाई हमको कुछ और मोहलत दी जाए। 11 मार्च को सुनवाई हुई, जिसमें साफ तौर पर सुप्रीम कोर्ट ने, सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस और पांच सदस्यों की संविधान बेंच है, उसने साफ तौर पर यह निर्देश दिए कि आपको एक दिन के अंदर ये पूरा डेटा सौंपना है। वैसा ही हुआ भी, 12 तारीख को एसबीआई ने शाम तक पूरा डेटा सौंप दिया है। दो फाइलों में, दो फाइलों में क्या है इसके बारे में हमने आपको बताया। अब पूरी तरीके से इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया को इस डेटा का मिलान करना है और जानकारी साझा करनी है जनता के साथ। जो भी इंफॉर्मेशन इससे जुड़ी आगे आएगी आप तक हम ऐसे ही पहुंचाते रहेंगे। आप देखते रहिए TV9 डिजिटल। शुक्रिया।